नमस्कार मुर्पिया धराल धर तीस खबरों में आपका स्वावत हैं चलि जानते हैं देश प्रदेश के अब तक ही प्रमुख खबरों को भारत बायते की वाक्सीन को भी डीजी सी आई की तरफ से अनुमती दिये जाने की बात कही जा रही है और कहा जा रहा है कि नवंबर में दो साल से उपर के बच्चों को ठीके की खुराफ दी जाएगी हाला कि अब स्वास्विश रगे ठीका करन ने देरी होने की बात कह रहे ह क्योंकि अभी तक इसकी अनुमती नहीं मिल सकी है आतंगवाद और सीमा पार अपराधों के खिलाफ जिरो टॉलरेंस की नीती बनाय रखने के देश उसे केंद्र ने सीमा सुरक्षा बलको अंतराश्ट्रे सीमा से 50 किलोमीटर भीतर तक तलाशी करने, संदिक्टों को जिसके खिलाफ आंश्यकला परवाही का रोप लगाए गया है, ये बात सुप्रिन कोट में कही है, यांधी शेमंत कुप्ता और वी सुब्र मन्यम की पीठ करनातक उचनेयाले के निश्कर्षों के खिलाफ एक महिला और उसके नामालिक बच्चों की तरफ से दाखिली और अफगारिस्तान के नागरिकों ने वसंत कुर्जिस्थेत यू एन एच आर्सी के दफ्तर के बाहर विरोध प्रदर्शन किया, इस विरोध प्रदर्शन के आयोजकों ने काबल समेथ पुरे देश में अफगान महिलाओं के उपर हो रहे है अत्याच्वारों को बंद कर जाने की मांग करते वे जिरोध प्रदर्शन किया, इंडियन ब्रेमियर लीग 2021 के सीजन का दूसरा क्वालिफायर मुकाबला दिली क्यापिटल्स और कॉलकता नाइट राइडर्स के बीच में इश्ट्रार जहां के मैदान में खेला गया जिसमें केकियाद की तीम ने तीन प्रिकेट से जीत हासल करते वे सीजन के फाइनल में अपने इश्ट्रेगह को पक्का कर लिया है लेकिन इस मैच के बाद कॉलकता तीम के विकेट कीपर बलेबास दिनेश कार्तिक को उनके बरताफ के लिए फटकार भी लगाए गई आपको बता दे दिनेश कार्तिक बिना खाता खोले पवेलियन लौट गया थे भारत अगले सब्ता सौ करोर से ज्यादा वाक्सीन खुराग देने के एक और मील के पत्थर तक पहुचने के लिए तयार है यहां तक कि सरकार की योज़नाएं गैर सरकारी संगठ्ष्णों और नीजी छेत्र को शामिल करने और जाग रुक के बीच इनफोसेस, S3FC बैंक और रिलाइंस इंडस्ट्री जैसे बड़े शेरों में तेजी से चलते प्रमुख शेर सूचुकांग से 6 और भिहस्पतिवार को शिरवाती कारोबार के दौरान 350 संग से अधिक बढ़कर पहली बार 61,000 के स्तर को पार कर गया इस दौरा 30 शेरों पर आधारित सूचुकांग 6,1196.48 के रिकॉर्ड सर्तक पहुचने के बाद खबर लिखे जाने तक 356.73 नंक या 0.59 पीज़ी की तेज़ी के साथ 16,093.78 पर कारोबार रहा था राजिस्तान में दो विधान सबाद सीट वललब गड़ और धरिया वद्ग में होने वाले उक्चनाव को लेकर राजुनेतिक बयान बाजी च्वरम पर है वो उक्चनाव को लेकर प्रदेश के खेल मंत्री ने बड़े बोल कर वेपक्ष पर निशाना साधा है बरसल प्रद मंत्राले ने सीमा सुरक्षा बल के अधिकार छेत्र में व्रधी कर दी है अब बीएस सेफ को अंतरास्ट्रे सीमा से 50 किलोमीटर भीतर तक कलाशी गिरफतारी करने और जब्ती करने के शक्ति आ दी गई है ये विवस्था महरत पाकिस्तान और भारत बांगलादेश सीमा के स साथी 100 किलो मीटर से बाहर के अलाके NCR का मुख्यासान नहीं रहेंगे यानि मौजुदा NCR से 50 से 75 तक के अलाके इसके दायरे से बाहर हो सकते हैं ज्राफ्ट योजना NCR से 100 किलो मीटर रेडियस से बाहर के छेतों में लीनियर कॉरिडर स्थापित करने और एक्स्प्रेस वे नाशनल हाईवे और रीजिनल रापिड ट्रांगिट सिस्टम से एक किलो मीटर तक के अलाके के विकास का रास्ता साफ करता है महराश्य सरकार में मंत्री और NCR प्रवक्तार नवाब मलिक की सुरक्षा बढ़ा दी गई है उनकी सुरक्षा वाई स्ट्रेमी से बढ़ा कर वाई प्लस कर दी गई है अब उनकी सुरक्षा में चार्ज सिपाही रहेंगे इस से पहले उनके साथ एक बोडी गार रहता था बताने की दवाब मलिक ने NCB की ड्रक्स पार्टी की ज़ाच में अनिम्ता को लेकर बड़े बयान दिये हैं जिसके बाद से उन्हें पोन पर धम किया दी जा रही है अब प्रत्याशियों के नाम वापसी के लिए 13 अक्टूबर आखरी तारीक थी अब प्रत्याशियों के नाम पर अंति मोहर लग चुकी है इसके बाद उप्चिनाव सीट्स पर नजर डाले और भविश्यों में उनके नाम से भाजपा की जीत पर आक्षरंगा जिताई है राविंदर जीत सिंग ने हाली में पार्टी की आंतरिक बैठक में कहा पर कॉंग्रेस ने सवाल उठाया है कॉंग्रेस प्रवक्तार अरटीप सुर्जेवाला ने टूईट कर कहा कि 25,000kg heroin drugs कुझरात के अधानी पोर्ट के माध्यम से 6,000kg heroin drugs का अधानी पोर्ट से 13,921 मेंanes को पकड़ी गई है पीली भीट से सांसाद वरुद गांधी ने आज पूर प्रधान मंत्री अटर विहारी बाजपाई का पुराना वीडियो ट्वीट करते में लिखा कि बड़े दिलवाले देता के समझतार शब्द वरुद गांधी ने जो वीडियो ट्वीट किया उसमें पूर प्रधान मंत्र कब 2020 में भारत के खिलाफ ब्लॉक बस्टर मैच से पहले आत्मिश्वास दिखाया है भारत दुबा इंटिजाश्टर में अपने शुरवाती मैच में पाकिस्तान से 24 अक्टूबर को भीड़ेगा बाबर को लगता है कि पाकिस्तान महतर तयार है क्योंकि पिछले तीन या चार साल से उनकी तीम UAE में ही क्रिकेट खेल रही है भारती हम AWE सेना के बेडे में तीन और राफेल लड़ाको विमान की एंट्री बुधवार को हो गई है फ्रांस के एर बेस से तीन राफेल लड़ाको विमान भारत के लिड़वाना हो चुके हैं और बुधवार देदरात ये भारत पहुंच रहा है आपको बता दे कि इन विमानों की लैंडिंग गुजरात के जामनगर में होगी आपको ये भी बता दे कि भारत के पास कुल राफेल लड़ा को विमानों की संख्या 29 हो जाएगी केंद्रे आवास एवं शेहरी मामलों के मंत्राले ने बुधवार को कहा कि देश भर में पीएम के एरिस्वां द्वारा वित्त पोशित किये जा रहे 1224 प्रेशर फिंग एक्सौर्प्शन ओक्सिजन उत्पादन सेहत्रों में से 1183 अब तक शुरू हो चुके हैं मत्राले के साचिफ दुर्गार शंगर मिश्वा ने संबादाता उसे कहा कि गुजरात अंधर प्रदेश, हर्याणा, गोवारोडेसा, सहीद वाइस राजी और केंद्र साशित प्रदेशों ने अपना स्चत प्रतिशक्त हासिल कर लिया है अफगानिस्तान के लिए ड्राइट रूट्स का नर्याद राजस्वे अर्जित करने का एक प्रमुक जर्या माना जाता है इसलिए तालिबान ने अब इनका नर्याद फिर से श्चुरू करने में मदद के लिए एरान से संपर किया है इरान से तरतस नीम न्यूज की रिपोर्ट के अनुसार तेहरान अफगारस्तान के व्यापार कारगों के परिवहन और शाबहर मार्क के माधम से भारत को ड्राइट रूट्स के निर्याद के तालिबान के प्रस्तावों का मुल्यांकन करने के लिए सहमती मिल गई है व्यजबैन के एक रिपोर्ट में कहा गया है कि पडोसी देश पाकिस्तान उन सिर्ष 10 कर्ज़दार देशों में शामल हो गया है जिसके पास सबसे ज्यादा बाहरी कर्ज है रिपोर्ट के मताबिक वो COVID-19 महामारी के बाद रिण सेवा निलंबन पहल का पात्र बन गया है इस वज़े से उसे अब विदेशी कर्ज हासिल करने में मुश्किल आ सकती है चीन ने एक बार समयर नाचल प्रदेश पर अपना दावा ठोका है लेकिन मोधी सरकार की तरफ से ऐसा जवाब दिया गया कि ड्रागन की पसी ने छूड़ गया हाली में चीनी मीडिया के एक विवादित लेक में कहा गया था कि चीन अपने छेत्र को लेकर भारत से किसी भी प्रकार का समझवता नहीं करेगा और युदिकी स्थिती में चीन भारत को हरा देगा जो किसी ना किसी विवादों में घिरे हुए थे जैपुर के एडिश्टर कमिश्टर राहुल प्रकाश को भी हटा कर स्पेशल ओप्रेशन ग्रूप में लगा दिया गया है अगले कुछ दुनों तक दक्षिन भारती राजियों में भारी बारिश की संभावना व्यक्त की गई है वहीं उत्रप्रदेश, हिमाद्रप्रदेश और उत्राखन में भी वर्षा का पुर्वानुमान है हाला कि देश के ज्यादतर हिस्तों से मौनसून की बापसी हो चुकी है बावजू दिसके कुछ राजियों में बारिश के लिए परिस्थित्या अनुकूल है भारत मौसम विज्यान विभाग ने बताया है कि 15 अक्टूबर से पूर्वी भारत और मध्य भारत में बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी होगी रामपूर गार्डन निवासी दवा व्यापारी पंगश कुमार की पत्ती डॉक्टर हेमा वर्मा रेहुल खंवर दियाले में होटल मैनेजमेंट विभाग में असिस्टेंट प्रिफेसर के पत्पर कारे रथ है उनकी बेटी उजाली वर्मा ने बुधवार को विश्ट बैंक नैरोबी केन्या कारियाले में बतार सलहकार जोइन किया है उजाली वर्मान में अग्रिनी कंपनी में मुंबई में सीनिर असोसियेट कंसर्टेंट के पत्पर कारे रथ है वहां से अफकाश पर विशुदान की सेवा जोइन की है किसानों के लिए मोधी क्याबिने बड़ा फैसला लिया है अगले साल 2022 में पांस राजियो में गोवा, मनिपूर, पंजाब, उत्राखंड और उत्तर प्रदेश वधान सभा चुनाव होने है उससे पहले चुनाव आयों में अधिकारियों की ड्यूटी और उनकी न्यूख्ती को लेकर गाइडलाइन जारी की है इलेक्शन कमिशिन आफ इंडिया ने इन स्ट्रक्शन जारी करते वे डीटेल रिव्यू करने को कहा है और जिनाफ ओफिसर्स को उनकी होम डिस्ट्रिक में पोस्ट किया गया है या फिर जहां उन्हें तीन से चार साल हो गये है उन पर इलेक्शन नेने की जरूरत है उन पर आक्शन नेने की जरूरत है दिले के मुख्यमत्रिय अर्विंद के जिवाल ने प्राजिबाल अनिल बैजिल को भेज़े के पत्र में कहा है लगातार बढ़ती महगाई के बीच अबाम आदमी के लिए राहत भरी ख़बर सामने आई है दरसल केंद्र की नरेंद्र मोधी ने खाने के तेल की कीमत को बढ़ता देकर इसे काबू मिलाने के लिए सीमा शुल्क में कटाती का एलान किया है केंद्र मंत्री पियोश गोईल न लेकिन जो अमीद कर्मचारी लगाए बैठे से उस पर पानी फिरता दिखाई दे रहा है दरसल एर इंडिया कर्मचारियों को पॉर्टर खाली करने का लिए नोटिस मिला है जिसके बाद से यूनियन ने मुंबई में कमपनी के स्टाफ कॉर्टर को खाली करने का लिए मुंबई में गुरुबार को जवाहरला नेहरुपोर्ट ट्रस्ट के माध्यम से उधर प्रदेश में एरान के लिए समुधरी मार्क से केले की पहली शिप्मेंट भेजेगा कल हमारे द्वारा पूछे के सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करिए दिया था सके लिया आपका बहुत बहुत है निवाद आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है राजकुमार, जैप्रकाश, मुहमद अलिक्स, मंटो कुमार, राहुल चोहान, प्रीती रॉय, जीतन कुमार, गजी इंद्र सिंग, राज बली कुमार, गगन यादव, गुड़ो कुमार, राविकांत, वन जरो टू तुरी, दिवेश कुमार, सुरेश रॉय, उमेश याद हैं या नहीं, अपने जवाब हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं, इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही, देश-प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए, हमारे यूट्यूब चानल को सब्स्क्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भू देने वाद